नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel AutoRaj Vlogs में। तो इस वीडियो में अगर आप देख सकते हैं तो आपको यह जानकर आश्चर्यचकित होगा कि टाटा नेक्सॉन जो है वो नंबर वन एसयूवी हो गई है सेलिंग लिस्ट में। तो पहले नंबर पे हम बात कर लेते हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट की। 19,202 यूनिट्स के साथ में पहली पोजीशन पे रही है सेलिंग्स में, यानी कि number one car selling car हो गई है फरवरी 2022 की। वहीं सेकंड पोजीशन में मारुति सुजुकी सेडान डिज़ायर, तो दोनों सिबलिंग साथ में सत्रह हज़ार चार सौ अड़तीस यूनिट्स के साथ। तीसरी पोजीशन पे है मारुति सुजुकी वैगनार, जो पहली पोजीशन से गिर के चौदह हज़ार छः सौ उनहत्तर के साथ तीसरी पोजीशन पे है। इसका रीज़न ये है क्योंकि इसका अपडेटेड वेरिएंट आ गया है, 2022 वेरिएंट लॉन्च कर दिया गया है मारुति द्वारा। चौथी पोजीशन पे रही है फिर दोबारा से मारुति सुजुकी की बलेनो, इसका भी अपडेटेड वेरिएंट आया सेकंड जनरेशन या आप अपर थोड़ा सा ज़्यादा फेस लिफ्टेड वेरिएंट इसका लॉन्च कर दिया गया, जिसमें हेडलाइट्स वगैरह, ग्रिल, इंटीरियर्स वगैरह में मेजर चेंजेस दिए गए हैं और प्राइजेस में भी थोड़ी बहुत कमी की गई है इस गाड़ी के। तो बारह हज़ार पाँच सौ सत्तर यूनिट्स के साथ में चौथी पोजीशन पे, पांचवी पोजीशन पे है टाटा की एसयूवी नेक्सॉन बारह हज़ार दो सौ उनसठ यूनिट्स के साथ में। छठी पोजीशन पे मारुति सुजुकी की अर्टिगा एमयूवी, इस गाड़ी का भाई साहब कोई तोड़ नहीं है, सीएनजी में अवेलेबल है और वेटिंग पीरियड है आठ से नौ महीने का, ग्यारह हज़ार छः सौ उनचास यूनिट्स के साथ में। सातवीं पोजीशन पे रही है मारुति सुजुकी की ऑल्टो ग्यारह हज़ार पाँच सौ इक्यावन यूनिट्स। आठवें पोजीशन पे रही है महिंद्रा की ट्राइड एंड ट्रस्टेड और पुरानी रूरल रोडों के लिए, गाँव वाले इलाकों के लिए बोलेरो ग्यारह हज़ार पैंतालीस यूनिट। भाई साहब देख सकते हो आप, आठवीं पोजीशन पे बोलेरो ग्यारह हज़ार पैंतालीस यूनिट्स के साथ में एक सौ अट्ठाईस प्रतिशत का जो है यहाँ पे मार्केट जो ईयर ऑन ईयर है वो गेन किया है यहाँ पे आप। नौवीं पोजीशन पे रही है हुंडई की एसयूवी वेन्यू दस हज़ार दो सौ बारह, यानी कि बोलेरो। तो दोस्तों हुंडई की वेन्यू दस हज़ार दो सौ बारह यूनिट जैसा कि बताया है कि नौवीं पोजीशन पे रही है। दसवीं पोजीशन पे रही है मारुति सुजुकी की सेलेरियो नौ हज़ार आठ सौ छियानवे यूनिट्स के साथ में फिफ्टी नाइन परसेंट का इंक्रीज हुआ है। ये भी पिछले दो महीने, लगभग दो महीने पहले ही इसका अपडेटेड वेरिएंट जो है या नेक्स्ट जनरेशन जो है वो सेलेरियो लॉन्च की गई थी। ग्यारहवीं पोजीशन पे हुंडई की क्रेटा नौ हज़ार छः सौ छः यूनिट के साथ में बारह तेईस प्रतिशत का इसमें जो ईयर ऑन ईयर की जो है गिरावट दर्ज की गई है। बारहवीं पोजीशन पे टाटा की पंच नौ हज़ार पाँच सौ बानवे यूनिट्स के साथ। तेरहवीं पोजीशन में मारुति सुजुकी की विटारा ब्रेजा, यहाँ पे बीस प्रतिशत की जो है डिग्रोथ हुई है नौ हज़ार दो सौ छप्पन यूनिट्स के साथ में तेरहवीं पोजीशन पे।
चौदहवीं पोजीशन पे मारुति वैन यानी कि इको 9190 यूनिट्स के साथ में तेईस प्रतिशत की डी ग्रोथ, बट मार्केट के अंदर इस इस जो गाड़ी है वैन इको का कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं है। पंद्रहवीं पोजीशन पे रही है होंडाई की हैचबैक आई टेन ग्रैंड आठ हज़ार पाँच सौ बावन यूनिट माइनस सत्रह प्रतिशत की डी ग्रोथ। सोलहवीं पोजीशन पे मारुति सुजुकी की एस्प्रेसो यानी कि मिनी कॉम्पैक्ट एसयूवी, बट यहाँ पे हैचबैक दिया गया है, लेकिन मारुति इसको गाड़ी को अपनी एसयूवी लिस्ट में शो करती है अपनी वेबसाइट पे। तो 8140 यूनिट के साथ में 16 प्रतिशत की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ हुई है। सत्रहवीं पोजीशन पे है किया की सेल्टोस छः हज़ार पाँच सौ पचहत्तर यूनिट्स। अठारहवीं पोजीशन पे किया कि सोनेट छः हज़ार एक सौ चौवन यूनिट्स के साथ में होंडाई की ही उन्नीसवीं पोजीशन पे रही है हैचबैक आई टेन ट्वेंटी एलाइट पाँच हज़ार आठ सौ तीस यूनिट्स के साथ में माइनस पैंतीस प्रतिशत की डी ग्रोथ। बीसवें पायदान पर आ गई है किया की मच अवेटेड लॉन्चिंग कार जो भी हुई है लास्ट महीने ही पाँच हज़ार एक सौ नौ यूनिट्स के साथ में किया कैरेंस एम यू वी बीसवीं पायदान के ऊपर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इस गाड़ी की। रेट्स बहुत ही लाजवाब और वाजिब, आठ लाख निन्यानवे हज़ार से इसका जो प्राइजेज है वो स्टार्ट हो जाते हैं। इक्कीसवीं पोजीशन पर रही है महिंद्रा की थार एस यू वी पाँच हज़ार बहत्तर यूनिट्स के साथ में सेवेंटी एट परसेंट का जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ग्रोथ हुई है। और बाईसवीं पोजीशन पे रही है टाटा की हैचबैक अल्ट्रोस पाँच हज़ार ग्यारह यूनिट्स के साथ में ईयर ऑन ईयर जो है सत्ताईस प्रतिशत की डी ग्रोथ हुई है। तेईसवीं पोजीशन पे रही है महिंद्रा की S U V X U V three double O चार हज़ार पाँच सौ ग्यारह यूनिट्स बयालीस बयालीस परसेंट का जो है वहाँ पे ग्रोथ हुई है ईयर ऑन ईयर में। और चौबीसवें पोजीशन पे रही है टाटा की टियागो हैचबैक चार हज़ार चार सौ नवासी यूनिट्स के साथ में माइनस चौंतीस परसेंट की डी ग्रोथ हुई है यहाँ पे। लेकिन ये एक जो डी ग्रोथ देखने को मिल रही है वो इस वजह से भी क्योंकि टाटा की जब से पंच आई है, जब से टियागो की जो सेल्स है वो कम देखने को दिखाई दे रही हैं। और पच्चीसवें पोजीशन पे रही है टोयोटा की trusty and reliable work horse Innova Crysta चार हज़ार तीन सौ अट्ठारह यूनिट्स के साथ में। तो ये थी दोस्तों total top twenty five selling cars of India. तो X U V seven double O इस बारी इस लिस्ट में अपनी नाम नहीं बना पाई है। तो देखते हैं नेक्स्ट मंथ में क्या करते हैं ये। तो ये थी दोस्तों हमारी पूरी लिस्ट जो टॉप ट्वेंटी फाइव की थी। अगर आपको हमारी वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। शुक्रिया।